इस नेता का यहाँ नाम ही काफी है। रामपुर में जब आप जाएंगे तो यही सुनने को मिलेगा, लेकिन अब तो ये नाम पूरे ही सूबे में गूंज रहा है। हम बात कर रहे हैं आजम खान की। नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और आपके साथ मैं हूं सुषमा। आजम खान का नाम अमित शाह से लेकर सीएम योगी तक की जुबान पर हर वक्त रहा, फिर चाहे वो पश्चिमी यूपी का चुनाव रहा हो या पूर्वी यूपी का। अमित शाह ने एक नारा भी दिया, जैम की बात की, यानी जिन्ना आजम मुख्तार। एक तरफ बीजेपी नेताओं का आक्रामक तरीके से आजम को लेकर प्रचार करना, दूसरी तरफ आजम का लोगों के बीच ना होना। ऐसे में कई सवाल थे। सवाल थे इस बात को लेकर कि क्या इस बार आजम का किला ढह जाएगा, क्या उनका गढ़ छिन जाएगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। जेल में बंद आजम चुनावी मैदान में सबसे अहम किरदार बनकर जमे रहे। जेल में बंद आजम ने बीजेपी को जमकर छका दिया। हाँ, ये जरूर था कि चुनाव के दौरान वोटर्स ने जिस तरह से चुप्पी साध रखी थी, खामोशी थी उनके बीच में, उसने तमाम उम्मीदवारों की धड़कनें बढ़ा दी थी। लेकिन रिजल्ट जब आया तो उस खामोशी के पीछे के तूफान का अंदाजा साफ तौर पर दिखा। रामपुर में दसवीं बार आजम खान अपनी जीत का परचम लहराने में कामयाब हो गए। जीत ऐसी रही कि कोई भी उम्मीदवार उनके आसपास टिक ही नहीं पाया। किसी भी चरण में, किसी भी चरण में गिनती में अगर आप देखें तो कोई उनके आगे नहीं जा पाया। सीतापुर में सलाखों के पीछे कैद रहकर भी आजम ने करीब पचपन हजार से ज्यादा मतों से जीत दर्ज कर इतिहास रच दिया। तो वहीं आजम ने बाकी सीटों पर भी बीजेपी को मुश्किलों में डाला, जमकर छकाया। उनके बेटे अब्दुल्ला आजम ने बड़ी जीत दर्ज की। स्वार टांडा सीट से सपा प्रत्याशी के तौर पर अब्दुल्ला आजम ने इकसठ हजार से ज्यादा वोटों से अपने प्रतिद्वंदी अपना दल के हैदर अली को मात दी। तो वहीं आजम के प्रभाव वाले जिले में एक और सीट चमरवा में भी सपा के नसीर अहमद खान ने भी एक बड़े अंतर से जीत दर्ज की। हालांकि दो सीटें यहां पर बिलासपुर और मिलक की बीजेपी के पास गई और पिछली बार की तरह ही यहां पर बीजेपी कैंडिडेट्स की जीत हुई। लेकिन अगर आप इसको और तफसील से देखेंगे तो बिलासपुर से योगी के मंत्री को भारी मशक्कत का सामना करना पड़ा और वो जैसे तैसे ही यहां पर जीत पाए हैं। जीत हार का मार्जिन करीब तीन सौ वोट का ही रहा। वहीं अगर बीजेपी प्रत्याशी राजा बाला सिंह की बात करें तो मिलक विधानसभा से वो करीब छह हजार मतों से ही जीती, यानी कि दस हजार मतों से कम पर ही इन दोनों सीटों का फैसला हो गया। तो आप समझ सकते हैं कि आजम के ना होने पर भी आजम का कितना प्रभाव रामपुर जिले की सियासत पर देखने को मिला। न केवल अपनी सीट वो ऐतिहासिक तौर पर जीतते हैं, बल्कि बाकी सीटों पर भी एक ऐतिहासिक प्रभाव छोड़ते हैं। और ये कहा जा रहा है कि जेल में बंद आजम का प्रभाव केवल रामपुर ही नहीं बल्कि आसपास के जिलों पर भी खासा देखने को मिला। तो इसलिए चर्चा हो रही है कि जेल में रहकर ही आजम खान ने बीजेपी का क्या खेल खराब कर दिया। उम्मीद करते हैं कि आपको ये रिपोर्ट पसंद आई होगी। ऐसे ही तमाम चुनावी विश्लेषण की रिपोर्ट्स आप UP Tak पर देखते रहिए, UP Tak डॉट इन पर पढ़ते रहिए।